हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चेनल, क्याम छोओ मजामा, आज ना वीडियो माँ तमने बतावी साइड स्लेट वाड़ी कुर्ती नू कटिं, तो वीडियो सरू करिये, एना पहला जो तमने मारो वीडियो गमे, तो लाइक कर जो, शेर कर जो, अने मारी चेनल पर नवा हो तो चेनल ने सस्क्राइब कर जो, बिल बटन ने दबाव जो, तो आमारू बे मीटर कापड छे, बे मीटर कापड ने आरी ते खोली, अने उन्दू करी, चार बार फोल्ड करी देवानू, आमे चार बार फोल्ड करी दिदू छे, आरी ते चार बार फोल्ड करी, सर्खू कर करी देवानू अने हवे आपड़े अईया एक सीधी लाइन ड्रो करी देवानी जेथी के कापड़ु उन्चु निचु होए तो सीधु थाई जाए आटलू कर्या बाद हवे आपड़े छातीनो चोत्थो भाग लेवानू अने 2 इंच एमा एक स्ट्रा लाई इटलू कापड फोल्ड करवानू छे हवे आपड़े चोली नी लंबाई लेवानी छे तो चोली नी लंबाई आ चे मारी पंदर इंच पंदर माई एक इंच एक्ष्टरा लए, सोली इंच उपरु निसान लगाऊंचु आर इते निसान लगावी सीधी लाइन ड्रो करी देवानी आटलू कर्या बाद हवे आपणे आने कट करी देश आटलू कर्या बाद आपणे आ चोली नी लंबाई आटलू कापण मली जसी तो यह आपणे चोली नुमा आपणे एनू कटें करवानू छे तो यहाँ साइड आपणे एक सीधी लाइन ड्रो करवानी जहाधी मा आपणे शरुवात करवानी छे एला इने छोड़ीने आपड़े मापलेवानू छे तो सवती पहला आपड़े सोल्डरनू मापलेईसु तो इन्या मारू सोल्डर से चाउदी इंच तो चाउद नू अर्धू कर देवानू एल्ले के साथ इंचु पर निसान लगावी देवानू आट्लू करया बाध हवे आपड़े इन्या 180 निसान लगा आनु आर्मámहल साइड अनि त देबानु जटला सोल्डर होय अक मा आड़दो इंचु मेरी आर्ममहल निसान लगावी देवानु तो हो इंञा साड़ा साथू पर निशान लगाओ छू हवे आपड़े यहा चा ती नुमा अपले यहानू छे तो जीटलू साती नुमा आप हो यहनू चु अथो भाग solic zadattar इम उतले क्यों 9 इंचू पर निशान लगाओ छू 9 इंचुप निसान लगावी आरीते सीधी लाइन ड्रोग करी देवानी हवे कम्मननुम आपले आनुछे तो जिटली कम्मर होए येनुच अथो भाग लेलेवानु एटले क्या 8 इंचुप पर हो या निसान लगावुचु मारू या 8 इंच आवे छे हवे 8 इंचुप निसान लगावा या एक इंच एक्स्ट्रा लई लेवानु एक इंच ट्रोक्स माटे लेवानुछे एटलू करे बाद आपणे सीधी लाइन ड्रोग करी देवानी हवे आव धरानाक आपणने सीले मार्जिंग माटे निसान लगावी देवानु हवे या आर्म होल माटे एक निसान लगावानु एक इंचुप पर अने आरीते आर्म होल ड्राउंड आप़ी देवानु आरीते आर्म होलनु निसान लगावे बाद हवे आपणे आने कट करी देशु आजे निशान करी छे एना उपर सिद्धु आपड़े कट करी देवानु छे तो आपने चोली ना बनने पाट तैयार मल जसे आप आछण नी साइड छे अने आगर नी साइड छे हवे आगर नी साइड उपर आपड़े गड़ा माटे निशान लगावी सु तो आजे लाइन ड्रो करी छे त्यां थी आपड़े अड़े इंच माटे गड़ा माटे निशान लगावी सु अने गड़ानी लंबाई माटे आपड़े इंच उपर निशान लगावी सु आरे ते एक चौरस बोक्स बनावी देवानु ચौरस બોક്સ બનાવી ને ગળાનુ સેપાપિ દેવાનુ આ ઈતે ગोુગ સેપાપ્ય આપદ આપણિ ગળાનુ કટિંક કર્ં કરી દેષું गोड सेफ आपJI यापड़ आपणें गड़ानु कट्टिंग करी देसु हवे इंवे आपणें आगरनी साइड आर्मा होल मांटे अंदनी साइड थोड़ू निशान लगावी गोड सेफ आपी देवानू आ निसान आगलनी साइड जार मौल मा लगानू छे आने अंदर सेज अंदनी साइड सेपापी आने कट्टिंग करी देवानू हवे आ चोलीनी पाचननी साइड छे तो पाचननी साइड आपड़े गला माटे 8 इंजु पर या निसान लगावी सु लंबाई माटे 3 इंजु पर निसान लगावी ज्वरस बोक्स बनावी आरी ते गलानू गोल सेपापी आने कट्टिंग करी देवानू हवे अपड़े अईया ट्रक्स माटे निसान लगानू छे तो अईया आपड़े 5 इंचुपर आरीते निसान लगावी ट्रक्स नी लंबय माटे 4 इंचुपर निसान लगावी आरीते एक ट्रक्स तयार करी देवानू एज रिते पाच्छनी साइड पन टक्स तयार करी देवानु हवे आपणे आग्रनी साइड पन एज रिते टक्स नू निशान आपी छू आजे लिट्टी दोरी छे त्याथी अंदर नी साइड पांच इंचुपर निशान लगावानु अने लंबाई माटे चारि इंचुपर आरिते निशान लगावी एक टक्स तयार करी देवानु पाच्छनी साइड पन एज रिते टक्स नू निशान करी देवानु हवे आपडे घेर माटे कटिंग करवानु छे तो घेर माटे आरिते कापडने 4 वखत फोल्ड करी देवानु आ 4 वखत कापडने वाळी अने आपडे जे कूल लंबाई होये ए लंबाई मा थी चोली माट्टे जे 15 इंच आपड़े बाद करियो हतु त्या इंच बाद करी देवानू अने 15 इंच थी निचे नी साइड आपड़े मापलेवानू छे तो जेटली चोली नी लंबाई हो एमा बे एंच एक्स्ट्रा करी ले लेवानू आ चोली नी लंबाई छे त्यां हो सीधी लाइन ड्रो करू चु अने आ बे एंच एक्स्ट्रा छे त्या एक सीधी लाइन ड्रो करी देवानी आ बे एंच अंदनी साइड फोल्ड करवा माटे छे आरीते गेरनू कटिंग करी देवानू और अवे आ घेरना भागने आरीते मुकी अने उपरनी साइड चोली नू पाट जी कट करी हो तो ए मुकी देवानू अने चेक करी लेवानू के चोली ना पाट करता बे की त्रोणी इंच गेरनू माप वधार हो जोई आटलू करे बाद गिरन्ना भन्ने भागने कट करी अलक करी देवानू तो आपना भन्ने पाट तयाया छे . हवे आपने 2 आनू माप लेवानू छे तो बायना मापमाटे कापडने 4 वखत वाडीने आरीते मुकी देवानू व हवे बायनी जे लंबाई होए त्या निशान लगावी एम्मा ब्या इंच एक्ष्ट्रा ले लेवानू आ बायनी लंबाई छी और ब्या इंच एक्ष्ट्रा लिद्धू छे त्या सीधी लाइन ड्रो करी देवानू हवे उपणनी साइड थी 3 इंच उपन निशान लगावी एक सीधी लाइन दूरी देवानी आबाजु थी 3 इंच अने आबाजु थी पन 3 इंच चेक करीलेवान। हवे आपणे आर्माहोल माटे निशान लगावनु छे तुमारू इंच आवेचे साड़ा साथ आटलू कर्या बाद बेंच सिलाय मालजिंग मटे निसान लगावी आरिते बायनो सेप आपिदेवानू हवे अंदर निसाइड आर्महोल मा पन बायनो सेप आरिते आपिदेवानू और अणे हवे मोरी माटे आरिते मापलेवानू मोरी नो जे बागवाय आनू अड़्धू करी आरेते निशान लगावी देवानू सीले माल जें करी आरेते सीदी लाइन ड्रो करी देवानी आटलू करे बाद हवे बाईनू कटिंग करी देवानू आर इते बायनू कटिंग करिया बाध हवे वच्चे नी साइड एक नानो कट लगावि देवानू हवे बायना भागने खोली आने आर इते आगर्नी साइड नो आर्महुल जे निशान लगावी छे तेनू कटिंग करिदेवानू आ कटिंग कर्या बाद हवे यहां एक नानू कट लगावी दे आनू तले खबर पड़े के आगर्णी साइड नी आर्मवल छे आरी ते आपड़े ड्रेस ना बदा पाट तैयार करी देवाना हवे आपड़े चोली नो भागले वानू जे खुली साइड छे तैने सीलाई नी मदत्ती फिटिंग करी देवानू अने आरी ते स्टीच करी वच्चे सीलाई लगावी देवानी वच्चे सो बटन अथ्वा जे पैटन बनावी होय ते बनावी सकाय हवे चोली ना भागने आ रिते मुखे आ रितनी गलापटी तैयार करी देवानी गलापटी ने उल्टी साइड मुखी सीलाई लगावी अंदनी साइड फोल्ड करी देवानी ए रिते में आ गळापट्टी तैयार करी दिदी छे हवे पाच्छनी साइड पण एज रिते गळापट्टी ने तैयार करी देवानी आटलू कर्या बाद हवे आपडे आ रिते चोली नू भागले वानू ने जे ट्रक्स मॉइंट माटे निसान बगावे छे ते सीलाई नी मद्ध थी स्टीच करी आ रितना ट्रक्स थायार करी देवाना बन्ने साइड आ रिते ट्रक्स थायार करी हवे चोली नो आगळणो भागले वानू ने वच्चो वच आ रिते एक निसान लगावे देवानू अने आ निसान नी बनने साइड एटले एक साइड त्राणेंच अने पेली साइड पन त्राणेंच आरी ते त्राण त्राणेंच उपर निसान लगावाना जे आइपडी प्लेट लगावा ने छे त्राण इंच नी आ बाजु अने त्राण इंच नी पेली बाजु doing लागए से, एले त्राण इंच युपर निसान लगावी देवानू હવે ગેરનું એક ભાગલઈ અને આને ખોલી દેવાનું ખોલી અને વચ્ચુ વચ્ચ એક નિસાન લગાવી દેવાનુ આરીતે ત્રન પ્લેટ લગાવી ને તયાર કરી દેવાની બીજી સાઇટ પણે એજ રીતે ત્રન ઇંજ પચ્ચ્ચી આરીતે એયાર કરી દેવાનું આબ ઇજો ભાગ તેયાર કરી હવેયાને સીધી સાઇડ ઉપર ઓલ્ટી સાઇડ મુકી આરીતે સોલ્ડર ને સ્ટીચ કરી સોલ્ડર જોઇન્ટ કરી દેવાના આટ્લુ કરીયાબાદ હવે આપણે બાયાઈ લગાવાની છ સોલે વાળી દેવાની અને આરીતે વચ્ચુ વચેક નિશાન લગાવી દેવાનુ અને નિશાન લગાવાનુ આરીતે પટ્ટી લગાવી ને તયાર કળિદી છે અને પાછાની સાઇડ આરીતે સીલે ની મદતી વાળી ઉપણી સાઇડ લાવી અને આરીતે સીલે ની મદતી સ્ટી કરી દેવાની અને વચ્ચી એક સો વટણ લગાવી દેવાની એજ રીતે બીજી વાજ પણ તયયાર આરીતે મે બંને બાયે લગાવી ને તયાર કરી દીદી છે હવી કૂરી કૂરી કરી અને આપડું જે ફીટીં નું નુ અને બંને સઈડ આરીત્ના ખુળલા કાપા રાખ્યા છે બચમાં ઇને સો બટણ લગાવી દીદા છે અને બાયને ભગમા કાં સો બટણ લગાવે છે તો આધના માટે આટ્લૂજ ઓકે બાય મળી સુને ક સ્ટુડ્યો માં